कहना चाहते हैं कि डरा धमका के तुम हमसे वफा करने को कहते हो, कहीं तलवार से भी पाँव का कांटा निकलता है।
ये मांग जो है जायज़ है और सरकार को सम्मान के साथ इनका मांग मान लेना चाहिए।
इसलिए हम लोग डरने वाले नहीं हैं। हम लोग जब तक हम लोग की मांगें पूरी नहीं होती है तब तक हम लोग अनिश्चितकालीन हड़ताल पे बैठे रहेंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Kosi Times डॉट कॉम और मैं हूं रविकांत कुमार। इस वक्त हम मधेपुरा के कला भवन परिसर में हैं, जहां यह धरना स्थल बनाया गया है। हम कैमरामैन को कहेंगे कि आप इधर दिखाइए कि कार्यपालक सहायक धरने पर बैठे हुए हैं। आज सातवां दिन है। पिछले छः दिनों से विभिन्न प्रकार से विरोध प्रदर्शन किया गया है। पहले सरकार के आदेश की प्रतियां जलाई गई, उसके बाद भिक्षाटन किया गया, थाली पीट कर भी सरकार का विरोध प्रदर्शन किया गया है और कल अर्धनग्न होकर के शहर में जुलूस निकाला गया, मौन जुलूस निकाला गया। सरकार का विरोध तरह तरह से आ, किया जा रहा है, लेकिन अब तक सरकार की ओर से कोई भी सहानुभूति इन लोगों के प्रति नहीं दिख रही है। और आज यहाँ पर सिंहेश्वर विधानसभा से राष्ट्रीय जनता दल के विधायक चंद्रहास चौपाल जी स्वयं आए हुए हैं और उनको मांग पत्र कार्यपालक सहायकों के द्वारा सौंपी गई है। क्या लगता है सर, आ, जिस तरह से आंदोलन चल रहा है, आज सातवां रोज है, क्या कहना चाहेंगे, आप लोगों से क्या मांग रखी गई है?
कार्यपालक सहायक का ये मांग जो है जायज़ है और सरकार को सम्मान के साथ इनका मांग मान लेना चाहिए। ये सब सोलह घंटा अठारह घंटा तक प्रखंड अंचल स्वास्थ्य विभाग में हर जगह काम करते रहते हैं और हम लोग पहले से जनप्रतिनिधि रहे हैं। शंकरपुर में खास करके हम वहाँ के मुखिया भी रहे हैं। जब भी प्रखंड और अंचल गए हैं तो संतोष जी वहाँ कार्यरत थे। जब भी देखे हैं तो कार्यपालक सहायक वहाँ एकदम अपना ड्यूटी पर तैनात रहे हैं। तो सरकार को सम्मान के साथ इनका जो उचित मांग है मानना चाहिए और ये सरकार संवेदनहीन हो चुका है। सरकार को इनका मांग मांगने के बजाय उल्टे धमकी दे रहे हैं। ये लोग भूख हड़ताल और आत्मदाह के लिए भी तैयार हैं। आखिर कोई व्यक्ति सोलह घंटा अठारह घंटा काम करेंगे, उनका यदि बाल बच्चे परिवार का भरण पोषण भी नहीं हो पाएगा, ये सम्मानजनक वेतन भी नहीं दे पाता है। बारह हज़ार पंद्रह हज़ार से ही इतना महंगा युग में क्या हो पाएगा। आज सरकार चार सौ रुपया का गैस का साढ़े नौ सौ रुपया कर दिया। इन लोगों का उचित मांग है और हम लोग इनके साथ हैं, कार्यपालक सहायक के साथ हैं, सड़क से लेकर सदन तक इन लोगों के साथ रहेंगे। और सरकार जो धमकी देती है तो ये संभव नहीं है। सरकार से ऊपर भी न्यायपालिका है और हम लोग हर संभव प्रयास करेंगे कि इन लोगों को कार्यपालक सहायक को उचित न्याय मिले।
जिस तरह से सरकार पर आपके नेता भी हमलावर रहते हैं, आप लोगों का भी बयान आता है, हालांकि सरकार ने भी वादा किया था चुनाव के समय में 19 लाख रोजगार का, लेकिन यहाँ जो रोजगार वाले लोग हैं वो अब इस तरह से धरना दे रहे हैं।
तो जो रोज़गार वाले लोग हैं, जो सत्रह घंटा अठारह घंटा कार्यरत है अपने कार्यालय में, उसका ये स्थिति है कि यहाँ जो महिला कर्मी है उनके लिए ये सब जो मांग किए हैं कि उनको जो उचित अवकाश है वो मिलना चाहिए, उचित वेतन मिलना चाहिए, उनको तो दे नहीं रहा। ये 19 लाख तो ये हवा हवाई है इनका, ये जुमला है सरकार का। इससे पहले कह रहे हैं कि डबल इंजन की सरकार है केंद्र में और राज्य में भी मेरा सरकार है, और कब ये कहने के लिए सरकार है, लेकिन हम समझते हैं कि सरकार संवेदनशील है। जो कार कर्मी कार्यरत है उनका जब उचित वेतन नहीं दे पाता है तो नए 19 लाख को कहाँ से रोजगार दे पाएंगे।
तो लगातार जिस तरह से आप देख रहे हैं कि इन लोगों का प्रदर्शन है, हम कुछ कार्यपालक सहायकों से भी बात करेंगे। कब से आप कार्यरत हैं?
दो हज़ार चौदह से, जनवरी 2014 से हम लोग कार्यरत।
दो 2014 से आप लोग कार्यरत हैं। क्या कुछ मांग है, क्यों आप लोग प्रदर्शन?
मांग ये है कि आठ साल से हम लोग काम कर रहे हैं। एक तो वेतन विसंगति का मामला था, किसी जैसे हम लोग स्वास्थ्य विभाग में बारह हज़ार पेमेंट है, बाकी विभाग में जैसे अठारह हज़ार, और ऊपर से अब क्या, अब उर्मिला नाम की कंपनी को टेंडर दे दिया कि उसमें मर्ज होने के लिए, तो हम लोग कभी नहीं मर्ज हो सकते हैं। बहुत ज़िला में वापस कर दिया है, तो अब जो वापस जो किया है, तो अब ये जो पुनर्नियोजन का जो काम दे दिया वो बेल्ट्रॉन को दे दिया है। तो अब डीएम साहब डायरेक्ट कहते हैं कि पुनर्नियोजन काम तो बेल्ट्रॉन को दे दिया है, हम तो कुछ नहीं कर सकते हैं। तो अब हम लोग के पास क्या उपाय है? आठ साल से काम किए हैं और अब घर बैठ जाएंगे।
मतलब आ,
समा हम सरकार से चाहते हैं कि हम लोग का जो समायोजन का काम है वो समायोजन का जो है उनको पूरा करे और नियमितीकरण हमारे जो आठ सूत्री मांगे हैं उनको पूरा करे।
तो आज तो सातवां दिन है, अब तक तो कोई सुन नहीं रहे हैं। फिर डीएम साहब का भी लेटर जारी हुआ है, अब नौकरी से निकालने की बात कही रही कही जा रही है, तब अब क्या कीजिएगा आप लोग?
हम लोग डरने वाले नहीं हैं, चाहे जितना भी धमकियाँ दे दें, हम लोग डरने वाले नहीं हैं, क्योंकि सरकार से और, और डीएम साहब जो भी जिला पदाधिकारी हैं उनसे हम ये कहना चाहते हैं कि डरा धमका के तुम हमसे वफा करने को कहते हो, कहीं तलवार से भी पाँव का कांटा निकलता है। इसलिए हम लोग डरने वाले नहीं हैं। हम लोग जब तक हम लोग की मांगें पूरी नहीं होती है तब तक हम लोग अनिश्चितकालीन हड़ताल पे बैठे रहेंगे, आमरण अनशन करेंगे।
नारी शक्ति को सबसे बड़ी शक्ति कही जाती है और कार्यपालक सहायकों में कुछ महिलाएं कार्यकर्ता जो कार्यपालक सहायक हैं उनकी भी पीड़ा हम लगातार आपको दिखा रहे हैं। जब उन्होंने मन में ठान लिया है कि अब डरने वाले नहीं हैं, तो हम जिला अध्यक्ष से भी बात करते हैं कि आगे की इनकी क्या रणनीति है। आज सातवां दिन है, कल आप लोगों ने अर्धनग्न होकर के प्रदर्शन किया, सद्बुद्धि हवन भी किए, फिर भी सरकार को बुद्धि नहीं आई, अब क्या कीजिएगा?
लगातार हम लोग विभिन्न तरह से सरकार को जगाने का काम किया है। आज हमारा सातवां दिन है। हमारे बीच हमारे गार्जियन के रूप में माननीय विधायक जी श्री चंद्रहास चौपाल जी भी मौजूद हैं।
और <clears throat> आगे हम लोगों का आंदोलन का जो रणनीति है, यदि सरकार हमारी बात नहीं सुनती है, सहानुभूतिपूर्वक विचार नहीं करती है, हमारे प्रदेश कमेटी से वार्ता नहीं करती है, तो कल से हम लोगों का भूख हड़ताल, अनशन एवं आगे आत्मदाह की रणनीति भी तैयार हो चुकी है। हम लोग बारी बारी से आंदोलन का रुख बदलते रहेंगे।
तो ये लोग अब बड़ा गंभीर मामला है कि जब हम कहते हैं कि मरता क्या नहीं करता, अगर सरकार नहीं सुन रही है तो कल से ये लोग आमरण अनशन करेंगे, भूख हड़ताल पर बैठेंगे, जैसा कि अनिश्चितकालीन हड़ताल पहले से जारी है। बीच में विभिन्न रूप से प्रदर्शन भी किया जा रहा था। अब देखना यह है कि सरकार इस मामले को कितनी गंभीरता से लेती है और जिला प्रशासन के द्वारा जो इन लोगों को अब नौकरी से बर्खास्त करने की बात सामने आ रही है, यहाँ कुछ लोग बता रहे थे, उस पर क्या हो पाता है, अब इनसे सहानुभूति होती है या नहीं। फिर जिस तरह से लगातार सदन में भी कार्यपालक सहायकों को लेकर के नेता प्रतिपक्ष भी आवाज़ उठाते रहे हैं, तो देखना यही होगा कि सुशासन बाबू के सरकार में इन लोगों की मांगें कब पूरी होती है और ये लोग कब काम पर लौटते हैं। फिलहाल मधेपुरा के कला भवन धरना स्थल से रविकांत को दीजिए इजाज़त। आप देखते रहिए Kosi Times dot com.
ये है Kosi Times न्यूज़ नेटवर्क।